औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। I am Mohammad Uzair Naveed. आज की Mathematics की क्लास में हम अपना चैप्टर नंबर टू कंटिन्यू करेंगे। हमने लास्ट टाइम एक्सरसाइज नंबर 2.4 सॉल्व की और आज की क्लास में इंशाअल्लाह हम नेक्स्ट एक्सरसाइज 2.5 सॉल्व करेंगे। टॉपिक स्टार्ट करने से पहले इस्लामिक इंटीग्रेशन, जो कि सूरत नंबर 24 की आयत नंबर 45, और अल्लाह ने ज़मीन पर हर चलने वाला पानी से बनाया, तो इनमें से कोई अपने पेट पर चलता है और इनमें से कोई दो पाँव पर चलता है और इनमें कोई चार पाँव पर चलता है। अल्लाह बनाता है जो चाहे, बेशक अल्लाह सब कुछ कर सकता है। एक्सरसाइज नंबर 2.5 स्टार्ट करते हैं। एक्सरसाइज नंबर 2.5 का क्वेश्चन नंबर 2, जिसमें हमने सिंप्लीफाई करना है 180 स्क्वायर रूट, यानी 180 का स्क्वायर रूट फाइंड करना है। 180 का स्क्वायर रूट फाइंड करना है। इसको फाइंड करने के लिए हम सबसे पहले सॉल्यूशन की तरफ जाएं तो हम 180 के फैक्टर्स फाइंड करते हैं कि 180 के कौन कौन से फैक्टर्स मौजूद हैं। तो सबसे पहले 180 2 से डिवाइड होगा, तो हम जानते हैं कि 2 के टेबल से अगर 180 को डिवाइड करें तो हमारे पास टू नाइन ज़ा एटीन और ज़ीरो, यानी कि 2 के टेबल से टू नाइन्टी ज़ा वन एटी। मज़ीद अगर हम देखें इसको 90 को डिवाइड करें तो 90 भी मज़ीद 2 से डिवाइड होगा, तो 2 के टेबल में 90 आएगा 45 ज़ा, यानी टू फोर्टी फाइव ज़ा नाइन्टी, तो टू फोर ज़ा एट और टू फाइव ज़ा टेन, तो हमारे पास 45 आ गया। 45 जो है वो 2 के टेबल से डिवाइड नहीं हो सकता, तो ये 3 के टेबल से डिवाइड होगा। तो हमारे पास 3 के टेबल से इसको डिवाइड करेंगे तो 3 के टेबल से डिवाइड होकर आ जाएगा थ्री फिफ्टीन ज़ा फोर्टी फाइव, तो 3 के टेबल में फिफ्टीन ज़ा फोर्टी फाइव हो गया। अब 15 को मजीद 3 से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, यानी कि थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। अब 5 किसी भी टेबल से डिवाइड नहीं होता, प्राइम नंबर है, तो ये सिर्फ अपने ही टेबल से डिवाइड होगा, यानी कि फाइव वन ज़ा फाइव। तो हमारे पास 180 के फैक्टर्स आ गए, 2 multiply by 2 multiply by 3 multiply by 3 multiply by 5। तो ये सारे फैक्टर्स हैं हमारे पास किसके, 180 के। तो हमारे पास 180 के फैक्टर्स हमने लिखे स्क्वायर रूट में, 2 multiply by 2 multiply by 3 multiply by 3 multiply by 5। अब अगर हम देखें तो हमारे पास 2 और 3 ये दोनों पेयर्स में मौजूद हैं, यानी 2 का भी एक पेयर है और 3 का भी एक पेयर है, जबकि 5 जो है वो सिंगल है, जैसे कि नीचे लाइन डालकर शो किया गया है कि 2 एक पेयर में मौजूद है और 3 भी पेयर में मौजूद है। तो हमारे पास मैथ्स के रूल के मुताबिक जो चीज़ पेयर में होती है, यानी ये पावर 2 बन जाती है इसकी और ये अंडर रूट से कैंसिल हो जाता है, तो ये एक हमारे पास आ गया पेयर जो होगा ये रूट से बाहर आ जाएगा। तो एक पेयर 2 का था तो 2 आ गया अंडर रूट से बाहर, और एक पेयर 3 का था तो 3 भी अंडर रूट से बाहर आ गया। तो अब 5 जो है वो क्योंकि सिंगल था तो इसलिए वो अंडर रूट से बाहर नहीं आएगा और 5 के ऊपर स्क्वायर रूट मौजूद रहेगा। तो इस तरीके से क्वेश्चन सॉल्व करने के बाद इस क्वेश्चन का आंसर बन गया टू थ्री ज़ा six into five under root, यानी वन एटी का अगर हम स्क्वायर रूट फाइंड करें जैसा कि आपके सामने सॉल्व किया गया, इसका आंसर बनेगा six into five under root. Next question की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारे पास है फोर, इसको सिंप्लीफाई करने sixteen under root multiply by twelve under root. अब अगर इसका सॉल्यूशन देखें तो हमारे पास sixteen under root multiply by twelve under root, तो सिक्सटीन आ गया हमारे पास four multiply by four, four four the sixteen होता है, तो फोर मल्टीप्लाई बाय फोर ये हमारे पास एक पेयर बन गया रूट के अंदर मल्टीप्लाई बाय। अब अगर हम देखें ट्वेल्व के फैक्टर्स, ट्वेल्व के फैक्टर्स कौन कौन से होंगे? अगर हम देखें तो ट्वेल्व सबसे पहले किससे डिवाइड होगा? सबसे पहले ट्वेल्व को डिवाइड करेंगे टू से, तो टू के टेबल में ट्वेल्व कब आता है? टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, वेरी गुड। तो टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, तो टू के टेबल में सिक्स आ गया ट्वेल्व। अब सिक्स मजीद किससे डिवाइड होगा? मजीद टू से डिवाइड होगा, तो टू थ्री ज़ा सिक्स, यानी कि टू के टेबल में थ्री ज़ा सिक्स, तो हमारे पास आ गया टू थ्री ज़ा सिक्स। अब थ्री के टेबल में यानी थ्री किससे डिवाइड होगा? तो थ्री डिवाइड होगा थ्री से, थ्री वन ज़ा थ्री, तो हमारे पास आ गया थ्री वन ज़ा थ्री। तो ट्वेल्व के फैक्टर्स आ गए two multiply by two multiply by three. Sixteen के दो फैक्टर बने फोर मल्टीप्लाई बाय फोर, और ट्वेल्व के फैक्टर्स बन गए two multiply by two multiply by three. अब ये हमारे पास जो सिक्सटीन के फैक्टर्स हैं फोर मल्टीप्लाई बाय फोर, ये भी एक पेयर है तो ये भी रूट से बाहर आ जाएगा, ठीक है, और टू मल्टीप्लाई बाय टू ये भी एक पेयर है और ये भी रूट से बाहर आ जाएगा। तो थ्री क्योंकि अकेला है इसलिए वो अंडर रूट के अंदर ही रहेगा, स्क्वायर रूट इसके ऊपर मौजूद रहेगा। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन का आंसर क्या बन जाएगा, eight into three under root, यानी कि हमारे पास आंसर आ गया eight into three under root. Next question, question number six, simplify करने हमारे पास fifteen under root upon five under root, तो ये वैल्यू हमारे पास मौजूद है, इसको सिंप्लीफाई करना है। सॉल्यूशन की तरफ अगर हम चलें तो सॉल्यूशन में हमने लिखा fifteen under root divided by five under root. अगर हम फिफ्टीन को देखें तो फिफ्टीन अंडर रूट फिफ्टीन होता है थ्री मल्टीप्लाई बाय फाइव, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, यानी इसका एक ही फैक्टर बनते हैं ये थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, और कोई फैक्टर बनता नहीं है क्योंकि ये सिर्फ थ्री के टेबल में आएगा और फाइव के टेबल में आएगा, यानी कि थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। तो हमने फिफ्टीन को लिख दिया थ्री फाइव ज़ा fifteen divided by five under root. अब जो हमने three multiply by five under root लिखा है, इसको अगर हम सेपरेट कर दें कि five under root multiply by three under root divided by five under root, ठीक है, यानी थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन था, अभी भी थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, फिफ्टीन को ब्रेक किया अगर हमने तो five under root multiply by three under root divided by five under root. अब ऊपर भी आपको फाइव अंडर रूट नजर आ रहा है और नीचे भी फाइव अंडर रूट नजर आ रहा है, तो फाइव अंडर रूट से फाइव अंडर रूट आपस में कैंसिल हो जाएगा। तो फाइव अंडर रूट डिनोमिनेटर से भी और नोमिनेटर से भी दोनों में से फाइव अंडर रूट कैंसिल हो गया आपस में, तो हमारे पास सिर्फ क्या बच गया, हमारे पास बच गया थ्री अंडर रूट, और ये थ्री अंडर रूट हमारा आंसर है क्वेश्चन नंबर सिक्स का। आगे हम देखें क्वेश्चन नंबर नाइन है हमारे पास, सिंप्लीफाई करना है क्वेश्चन नंबर नाइन में। तो क्वेश्चन नंबर नाइन में सिंप्लीफाई करने के लिए हमें क्वेश्चन दिया हुआ है two into twenty eight under root divided by seven under root. अब हमें इसको सॉल्व करना है।
सॉल्यूशन की तरफ चले हम तो सॉल्यूशन हमारे पास मौजूद है, ठीक है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, 28 के फैक्टर्स बनाएंगे, जैसे हमने 180 के और 12 के फैक्टर्स बनाए। तो आप जानते हैं कि 28 सबसे पहले किससे डिवाइड होगा, 2 से। वेरी गुड, तो 2 से हम डिवाइड करेंगे 28 को, तो 2 के टेबल में 28 कब आएगा, 2 14 ज़ा 28, शाबाश। तो 2 14 ज़ा 28 हो गया। अब 14 को मजीद किससे डिवाइड करेंगे, ये दोबारा 2 से डिवाइड होगा। तो मजीद अगर हम सेवन, अ, 14 को 2 से डिवाइड करते हैं तो 2 सेवन ज़ा 14, यानी कि 2 सेवन ज़ा 14 आ गया। इसका मतलब ये हुआ कि 2 के टेबल में 14 कब आएगा, सेवन ज़ा। अब 7 आ गया, प्राइम नंबर है, सिर्फ अपने ही टेबल से डिवाइड हो सकता है और किसी नंबर से डिवाइड नहीं हो सकता। तो इसका मतलब है 7 सिर्फ 7 से ही डिवाइड होगा, तो ये 7 के टेबल में ही आएगा, तो 7 वन ज़ा 7। तो हमारे पास फैक्टर्स बन गए किसके, 28 के, 2 मल्टीप्लाई बाय 2 मल्टीप्लाई बाय 7। तो हमारे पास फैक्टर्स आ गए 2 मल्टीप्लाई बाय 2 मल्टीप्लाई बाय 7, ठीक है। एक 2 जो रूट के बाहर मौजूद था अभी भी मौजूद है स्क्वायर रूट के बाहर, और स्क्वायर रूट के अंदर 28 के फैक्टर्स मौजूद हैं, 2 multiply by 2 multiply by 7 divided by 7 under root. अब आपके सामने ये एक फैक्टर का पेयर मौजूद है 2 मल्टीप्लाई बाय 2। तो अब, अब आप सीख चुके हैं कि जब भी कोई वैल्यू रूट के अंदर पेयर में होती है तो वो अंडर रूट से बाहर आ जाती है, यानी उसका स्क्वायर रूट उसके ऊपर से खत्म हो जाता है जब वो अंडर रूट में या हम कह सकते हैं स्क्वायर रूट में मौजूद होती है तो वो स्क्वायर रूट से बाहर आ जाती है। तो ऑलरेडी एक 2 स्क्वायर रूट से बाहर मौजूद है और ये पेयर का एक 2 स्क्वायर रूट से बाहर मजीद आ जाएगा। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, 2 मल्टीप्लाई बाय 2। अब इसमें से जो पहला वाला 2 है ये स्क्वायर रूट के बाहर पहले से मौजूद था और ये जो दूसरा 2 है ये स्क्वायर रूट के अंदर से पेयर की सूरत में बाहर निकल आया। अब 7 क्योंकि ऊपर अकेला था तो 7 के ऊपर अभी भी स्क्वायर रूट मौजूद रहेगा और नीचे भी 7 स्क्वायर रूट में मौजूद है। तो इस तरीके से ऊपर भी 7 अंडर रूट मौजूद है और नीचे भी, यानी डिनोमिनेटर में भी 7 अंडर रूट है और न्यूमरेटर में भी 7 अंडर रूट मौजूद है। तो दोनों में से यानी डिनोमिनेटर में से भी और न्यूमरेटर में से भी 7 अंडर रूट आपस में कैंसिल हो जाएगा। तो 7 अंडर रूट को 7 अंडर रूट से अगर हम कैंसिल कर दें तो हमारे पास क्या बच जाएगा, 2 मल्टीप्लाई बाय 2 बच जाएगा। और हम सबको मालूम है कि 2 को 2 से मल्टीप्लाई करें तो 2 टू ज़ा कितना होता है, 2 टू ज़ा 4 होता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर आ गया 4। क्वेश्चन नंबर 12 है, 34 into twenty three under root plus thirty eight into twenty three under root. अब दोनों के साथ 23 अंडर रूट है और एक के साथ बाहर जो है वो 34 मौजूद है और एक के साथ 38 मौजूद है, तो हम कह सकते हैं कि हम 23 अंडर रूट को इसमें से कॉमन ले लेते हैं, यानी एक बार लिख देते हैं। तो हम सॉल्यूशन की तरफ चलेंगे तो 34 into twenty three under root plus thirty eight into twenty three under root. तो अगर हम इसमें से 23 अंडर रूट को कॉमन ले लेते हैं, यानी 23 अंडर रूट को एक बार लिखते हैं, तो ब्रैकेट में हमारे पास क्या मौजूद है, 34 प्लस 38, ठीक है। तो 34 और 38 दोनों को अगर हम ऐड करते हैं तो हमारे पास क्या आंसर आ जाता है, 72 इंटू 23 अंडर रूट। ये हमारा आंसर आ गया क्वेश्चन नंबर 12 का, जिसमें हमने 72 into 23 under root answer निकाला है।
Solve the following questions from exercise 2.5। अभी हमने एक्सरसाइज 2.5 के कुछ क्वेश्चन सॉल्व किए, बाकी रिमेनिंग क्वेश्चंस आपको होमवर्क के लिए दिए जा रहे हैं। मेथड वही है जो भी हमने सॉल्व किया, जैसे 169 अंडर रूट, तो 169 अंडर रूट के पहले फैक्टर्स बनाएंगे, ठीक है, 169 अंडर रूट के फैक्टर्स बनेंगे, 13 मल्टीप्लाई बाय 13 पेयर में मौजूद होगा, ठीक है, तो पेयर रूट से बाहर आ जाएगा, तो एक ही वैल्यू होगी आपके पास 13। इसी तरीके से क्वेश्चन नंबर 3 में 12 under root multiply by 12 under root, ठीक है, इसके फैक्टर्स बना के इसको सॉल्व करेंगे। 14 under root multiply by 21 under root, इसके भी फैक्टर्स बनाकर इसको सॉल्व कर लेंगे, जैसे भी हमने सॉल्व किए। 76 under root upon 76 under root, denominator numerator same होता है, ठीक है, अगर हमारे पास ऊपर और नीचे डिनोमिनेटर में और न्यूमरेटर में वैल्यूज सेम होती हैं तो कैंसिल हो जाती हैं, दोनों वैल्यूज कैंसिल हो जाएंगी, 1 आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 8 में ऊपर 18 है और नीचे 18 अंडर रूट है, तो अगर हम फैक्टर्स बना लें इसके तो हमारे लिए आसानी हो जाएगी और इसको हम आसानी से सॉल्व कर देंगे। या अगर इसको हम, अ, डिवीजन रूल अप्लाई कर दें, क्योंकि ऊपर 18 की पावर 1 है और नीचे 18 की पावर 1/2 है, तो 1 में से 1/2 माइनस करेंगे तो 1/2 बच जाएगी पावर डिवीजन रूल के मुताबिक। तो इस तरीके से भी इस क्वेश्चन को सॉल्व किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर 10 के अंदर सेम क्वेश्चन जो लास्ट हमने क्वेश्चन नंबर 12 सॉल्व किया, जिसमें हमारे पास 5 अंडर रूट कॉमन वैल्यूज मौजूद हैं, तो बाहर वाली दोनों वैल्यूज आपस में ऐड हो जाएंगी। इसी तरीके से क्वेश्चन नंबर 11 के अंदर 8 अंडर रूट जो है वो हमारे पास कॉमन है, तो बाहर वाली दोनों वैल्यूज आपस में माइनस हो जाएंगी, 5 माइनस 2 3 आ जाएगा। तो ये आपका होमवर्क है जिसको मैंने थोड़ा सा किसी हद तक एक्सप्लेन कर दिए हैं क्वेश्चंस। इन्हीं क्वेश्चंस को आपने अपने रजिस्टर पर सॉल्व करना है और जो क्वेश्चंस आपको आज के लेक्चर में सॉल्व करवाए गए हैं वो भी आपने अपने जर्नल्स के अंदर, अपने रजिस्टर्स के अंदर सॉल्व करने और इन क्वेश्चंस को मजीद एक बार सॉल्व करके इनकी प्रैक्टिस करनी है। ये था आज का हमारा मैथ्स का लेक्चर। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह हाफिज़।